नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पूर्वी शुक्ला और आप देख रहे हैं boldsky. भारतवर्ष धर्म संस्कृति की विराटता को अपने में अनादिकाल से संजोए हुए है। यहाँ देवता, पितर, ऋषि, प्रकृति, पशु, पेड़ पौधे सभी की किसी न किसी रूप में पूजा एवं आराधना की जाती है। ऋतु प्रधान देश होने से यहाँ प्रत्येक ऋतु में विशेष उत्सव मनाए जाते हैं। कई उत्सव ऐसे हैं जिसमें उपासना एवं आराधना का संबंध सीधे आत्मा और परमात्मा से जोड़ने वाला होता है। ऐसा ही पर्व आश्विन शुक्ल पक्ष पूर्णिमा यानी sharad purnima को मनाया जाता है, जिस दिन यमुना के तट पर भगवान Shri Krishna ने गोपियों के साथ महारास किया था। कहा जाता है कि आज भी निधिवन में वो रहस्यमयी लीला sharad purnima को संपन्न होती है। किसी न किसी आत्मानंदी साधक को महारास का साक्षात्कार होता है। शास्त्रों में शरद ऋतु को अमृत संयोग ऋतु भी कहा जाता है, क्योंकि शरद की पूर्णिमा को चंद्रमा की किरणों से अमृत की वर्षा का संयोग उपस्थित होता है। वहीं सोम चंद्र किरणें धरती में छिटक कर अन्य वनस्पति आदि में औषधीय गुणों को सींचती हैं। श्रीमद् भागवत के दशम स्कंद में रास पंचाध्यायी में भगवान Shri Krishna द्वारा इसी sharad purnima को यमुना पुलिन में गोपिकाओं के साथ महारास के बारे में बताया गया है। मुनियों का मानना है कि जो श्रद्धालु इस दिन चंद्र दर्शन कर महारास का स्वाध्याय पाठ श्रवण एवं दर्शन करते हैं, उन्हें हृदय रोग नहीं होता। साथ ही जिन्हें हृदय रोग की संभावना हो गई हो, उन्हें रोग से छुटकारा मिल जाता है। मन के स्वामी चंद्रदेव हैं, इसलिए sharad purnima के दिन चंद्रमा की पूजा करने का विधान भी है, जिसमें उन्हें पूजा के अंत में अर्घ भी दी जाती है। हेमंत ऋतु इसी दिन से शुरू हो जाती है। लक्ष्मी के भाई चंद्रमा इस रात पूजा पाठ करने वालों को शीघ्रता से फल देते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। हम जल्द लौटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिए boldsky से।